सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइबरी, बच्चों के उज्जोल भविशे के लिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विक्सित पोर्टल पर है उपलब्ध अध्यन सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा एंड्रोइड मुबाइल पर गूगल प्रे स्टोर से e-lots आप डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है, अभी हमारे स्कूल बंध है और हम लोग अपनी पढ़ाई मेरा दूरदर्शन, मेरा विद्याला के माध्यम से कर रहे हैं इस कारिक्रम में हम लोगों के लिए रोजाना शाम चार बजे से पांच बजे क्लास तीन से पांच की पढ़ाई होती है जहां हम मज़िदार ढंग से अपनी पढ़ाई करते हैं और नई नई बाते सीखते हैं साथी जरूरी बातों को अपनी कौपी में नोट भी करते हैं और यह सब होता है अपने मम्मी, पापा और घर के अने बड़ों के साथ बैठ कर तो तयार है ना आज भी अपनी कौपी और कलम के साथ अब जलिए देखते हैं आज हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं आज हिंडी की कक्षा में फिर खुलेगा कहानियों का खजाना और हम लोग देखेंगे एक कहानी जिसका नाम है रितू की लंबी चिठ्थी फिर पढ़ाई करेंगे अक्षर और बारा खड़ी की उसके बाद पढ़ाई करेंगे संगीत की और सीखेंगे सवरों की पहचान करना फिर चलेंगे अपने दोस्त गणित के पास और पढ़ाई करेंगे शेत्र फल की फिर खेलेंगे एक खेल जिसका नाम है पेंग्विन उसके बाद जानेंगे भाग सीखने का चार्ट बनाना फिर करेंगे पढ़ाई अंग्रेजी की और सुनेंगे एक कहानी जिसका नाम है सी यू टुमोरो और सबसे अंथ में चलेंगे पटना का संजय गांधी जावी कुद्यान और देखेंगे जू शो तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ हेलो बच्चो थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है मैं आशा करती हूँ कि ये एपिसोड सभी बच्चे अपने माता पिता और अपने भाई बहन के साथ देख रहे होंगे क्योंकि हमारा प्रोग्राम तो घंटे भर में खतम हो जाता है पर घर पर मस्ती और पढ़ाई तो सब को मिल कर करनी चाहिए है कि नहीं? तो चलिए इसी बात पे शुरू करते हैं हमारा आज का प्रोग्राम हमारे आज की प्रोग्राम में सबसे पहले हम सुनेंगे एक कहानी फिर उस पर थोड़ी बातचीत होगी उसके बाद हम खेलेंगे कुछ अक्षरों के खेल तो आप सभी तैयार हैं? काका, आज काम में ही उल्ज रहेंगे क्या? या कोई कहानी भी सुनाएंगे? काम तो होता रहेगा काकी को बुला लो, कहानी शुरू करते हैं मैं यही हूँ, आप तो शुरू कीजिए शुरू हो जाईए तब तो आज हम लोग रितू की कहानी सुनते हैं अब आप मीना से सुनी कहानी रितू की लंबी चिठी लेखन माला कुमार चित्रांकन हेनू अनुवार मनीशा चौधरी प्रकाशन प्रथम बुक्स साभार स्टोरी वीवर दादा जी चिठी लिख रहे थे रितू पास में गुर्सी की सहारे खड़ी थी दादा जी आपने मणी को चुट्टियों में हमारे घर बेजने को कहा है ना हाँ बेटी मैंने तुम्हारी बुवा को लिख भेजा है देखो मैं तुम्हें चिठी पड़के सुनाता हूँ प्रिये पूजा आशा है तुम सकुषल होंगी मणी की छुटियां शुरू हो गई होंगी रितू उससे मिलने को बहुत उस्सुक है उसे तुम यहां तुमकुर भेज दो रितू उपन नीची उचली फिर अपने को रोग नहीं पाई इसलिए कमरे का चक्कर लगाया और दादा जी को बहुबे खेर लिया तुम अपने आप ये चिठी डालना चाहती हो दादा जी ने पूछा रितू ने बड़ी बड़ी आखे खोली अपने आप सच मैं डालू हा रितू रानी देखो मैंने पता लिख दिया है इसे डाखाने ले जाओ पोस्ट कार्ड रमेश काका को दे देना वह लंबे वाले जिनकी बड़ी बड़ी मूचे है उन्हें जानती हो न जी दादा जी वही वाले काका हैं जिनोंने पिछले साल गरिमियों में मनी को साइकिल चलाना सिख लाया था क्या वे पूजा बुआ के पास चिठी ले जाएंगे रितू ने पूछा नहीं रानी बिटिया पर चिठी तुम्हारी बुआ को मिल जाएगी फिक्र मत करो दादा जी ने कहा रितू ने अपना छोटा गुलाबी बस्ता थामा और उसमें पोस्ट कार्ट रख दिया साथ में एक पैंसिल भी उसे अपने पर बड़ा गर्व हो रहा था रितू अब बड़ी हो गई थी पर थोड़ा सा डर भी लग रहा था कहीं वे भगीरा नाम का कुत्ता उसके पीछे तो नहीं भागेगा पर रितू चिठी डालने के लिए बहुत ही उस्सुक थी वे डाख खाने की तरफ चल पड़ी जो सिर्फ चार घर छोड की था कुछ कदम आगे चलकर रितू रुकी और उसने चिठी निकाली वे दादा जी की लिखाई बहुत अच्छे से नहीं पड़ पाती थी उसने याद करने की कोशिश करी कि दादा जी ने क्या पड़ कर सुनाया था फिर जो शब्त उसे लगा कि टुमकुर था उसके आगे उसने लिखा प्लीज जरूर अगले घर तक पहुच कर वे रुकी और उसने फिर से पोस्ट कार्ड बहा निकाला क्या पता पूजा बुआ समझेंगी कि नहीं रितू मणी से मिलने को कितनी उससुख है इसलिए रितू ने फिर से पैंसिल निकाली और लिखा प्लीज जरूर आखिरकार रितू छोटे से डाग खाने तक पहुच ही गई डाग खाने के बहार एक लाल डाग पेटी लगी हुई थी पंजो के बल खाड़े होने पर भी रितू उसकी मूँ तक नहीं पहुच पाई वहन नीडर होकर रमेश काका की तरफ पड़े उन्होंने उससे पोस्ट काड ले लिया और मुस्कुराए हमारी रितू तो बहुत चतुर है अब ध्यान से घर की तरफ दोड जाओ मैं देखूंगा कि तुमारी चिठी बुगा के पास जरूर पहुच जाए पर रितू दोड़ी नहीं उसने देखा कि रमेश काका ने कलम उठा कर काड पर कुछ लिख दिया फिर उसे डाकियों को पकड़ा दिया जो कि बहुत सी चिठी उपर जोर से मोहर लगा रहा था धम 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 जब उसने रितू की चिठी देखी तो वह रुख गया फिर मुस्कुराया कान के पीछे से पैंसिल निकाली और काड पर कुछ लिख डाला पांच दिन गुजर गए डाकिया दादा जी के लिए एक चिठी लाया दादा जी ने पढ़ते हुए मुस्कुराने लगे रितू तुम्हारी बुवा ने लिखा है कि वह मणी को परसो यहां भेज देंगी मैं तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ अदर्नी ये पिता जी मैं कल मणी को भेज रही हूँ वह शुकरवार को टुम्हार पहुट जाएगा लगता है रितू उससे मिलने को बहुत ही बेचैन है आपकी चिठी तो बड़ी मज़ेदार थी दादा जी मैंने चिठी पर प्लीज जरूर लिखा था इसलिए रितू चहक कर बोली आपके पोस्ट कार्ड पर 20 प्लीज जरूर लिखे हुए थे दादा जी ने आगे पड़ा रितू के समझ भी नहीं आया कि एक प्लीज जरूर 20 कैसे बन गए वह तो यही सोच कर खुशती कि उसने एक प्लीज जरूर जोड़ा था और फिर एक और प्लीज जरूर कहानी सुनने में मज़ा भी आया और समझ में भी आ गया फिर तुम्हारे दोस्तों के लिए कुछ प्रश्न बता देता हूं ये तो बहुत जरूरी है जी इस कहानी से सम्मंधित कुछ प्रश्न है पर कुछ प्रश्न आप भी बनाईए और घर के सदस्यों के साथ चर्चा कीजिए पहला प्रश्न है दादा जी किसको चिप्ठी लिख रहे थे दूसरा प्रश्न है रितु ने दादा जी को बाहों में क्यों घेर लिया था तीसरा प्रश्ण है रितु ने चिप्ठी पर बार बार प्लीज जरूर क्यों लिखा था कहानी खतम और मैं चला अरे अरे जनाब कहां चले सोच रहा था थोड़ा टहल लूँ अचानक टहलने की क्या जरूरत है वो भी इस धूब में काका आपको ऐसे छोड़ने वाले नहीं है मैं तो सोच रहा था आज पिटारा खोनले से बच जाऊंगा पर काम्याब नहीं हो सका आपकी सब चाल समस्ती हूँ फिर चलो टहलने की जगा खेल ही खेल लेते हैं शुक्रिया दोस्तों अब खेल शुरू करते हैं खेल का नाम है भालो की बारह खड़ी इस खेल में हम बारह खड़ी के साथ-साथ उसकी हर इकाई से एक सब बनाना सिखेंगे तो तयार है ना आप साथ मेरे साथ खेलने के लिए चलिए बहुत बढ़िया आप खेल को सुरू करते हैं सबसे पहले हम चा की बारह खड़ी को पढ़ेंगे चना चाल चिपक चीनी चुटकी चूना चेला चैन चोटी चौका चाप चना चव्का चको चउप चाप ची ची चूप चूप चे चय चो चव चंग चह एक एक शप्त पर उमली रखकर सुनो वो शप्त क्या है तो चलिए सुरू करते हैं चना चाल चिपक चीनी चुटकी जूना चेला चैन चोटी चौका चंगा चह फिर पढ़ते हैं इसे चो चा ची ची चुटकी चूटकी चूटकी चे चै चो चौटकी चम चह अब आगे बढ़ते हैं सच साथ सिलना सीमा सुन सूट सेब सेलाब सेलाब सोना साथ साथ संग सह स स साथ ससराब सी सू सू से से एक एक शक्त पर उंगली रखकर सुनो वो शक्त क्या है? तो सुरू करते हैं सच, साथ, सिलना, सीमा, सुन, सूद, सेब, सैलाब, सोना, सौदा, सं, सह एक बर फिर से बारह खड़ी को पढ़ते हैं स, सा, सी, सी, सु, सु, से, सै, सो, सौ, सम, शह चलिए, खेल तो यहीं पर खतम हो गया वाह काका, बहुत मज़ेदार हम, खेल या खेल के चित्र? दोनों, क्यों बिट्टू? बिल्कुल बिट्टू, आगे कौन सा खेल खेला जाए? काका से पूछते हैं अच्छा, खेल का नाम भी मुझे ही बताना है चिन्ता क्यों कर रहे हैं? पिटारा नहीं खोलना है सिर्फ नाम बताना है हम, हमसे गल्ती हो गई क्या गल्ती हो गई? हाँ, हाँ, बताओ जनाब, आप खेल का नाम सोचिए गल्ती पर मत जाएए पर काकी हुआ क्या? बिट्टू, जितने देर में ये नाम सोच रहे है उतने देर में तो तुम्हारी काका से पिटारा खुलवा सकते थे हाँ, हाँ, हाँ याद आ गया स्वरो की पैचान वीडियो दिखा दो हम, देर आए पर दुरूस्त आए हाँ, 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 हाँ किसी भी तरह की संगीत में दो तरह के पहले होते हैं एक होता है मेलोडी या फिर धुन और दूसरा होता है रिदम या फिर ताल, ये धुन कैसे बनती है, किसी को पता है? नई तो जो धुन होती है, वो कुछ मुजिकल नोट से मिल कर बनती है और भारती संगीत में उन म्यूजिकल नोट्स को स्वर बोलते हैं जानना चाहोगी ये स्वर कैसे सुनने में लगते हैं? हाँ अभी हम लोग बात कर रहे हैं तो हमारा गला कैसा होता? बिल्कुल सीधा अगर आपका कोमल से जगडा हुआ तो आप कितनी उची आवाज में बात करोगे? बहुत उची करोगे बताओ कैसे करोगे बात? एक ठपड लगाओंगी कोमल आपका अगर उसे जगडा हुआ तो आप कैसी आवाज में बात करोगे? एक कान के नीचे खिश दुए सो जब हम गुस्से में होते हैं तो हमारा गला कितना उपर पहुँच जाता है? उपर मगर जो हम बातचीत करते हैं तो गला नीचे रहता है तो ये जो हमारे स्वर है ना ये भी हमारे गले को नीचे से उपर तक लेके जाते है अब हम बात करते हैं स्वर होते कैसे हैं, तो मैं धुन बजाओंगी यहां पर, एक स्केल है, आप लोग को यह वाद सुनाई दे रहे हैं, तो हम अपने सबसे पहले स्वर से शुरू करेंगे, जुसका नाम है सा, तो अगर हमें इस स्केल में सा पकड़ना हो, तो हम कैसे गाए सा, बुली, सा, जी, बे, गा, गा, मा, मा, पा, पा, बा, बहुत सुन दे, धा, गा, नी, सा, तो आपने देखा हमारा गला नीचे से, उपर, है ना, जब हम उपर जाते हैं, गले में थोड़ा सा दोर पड़ता है, तो हमारे कितने नोट्स हुए, आट, तो सा से नी तक हमारे साथ स्वर है, जिनको हम क्या बोलते हैं, सरगम, क्या बोलते हैं, सरगम, हाँ, तो जो हमारा आठ्वा स्वर है, सा, वो किसी भी सरगम को खतम करने के लिए हम सा दुबारा से यूज़ करते हैं, और उस सा के आगे से एक और नई सरगम शुरू हो सकती है, सवरो के नीचे से उपर हुए चड़ते हुए क्रम को क्या बोलते हैं, आरोह, वेरी गूड, तालिया सब के लिए, अब हमें उपर से नीचे भी आना है, और उसको क्या बोलते हैं, आप, तो अब हम पहले उपर चड़ें, द्वारा से सीड़ी पर, सारे गमा, पार्दा, नीचे, आप क्या करेंगे, उपर से, नीचे, सालीधा पा, मागरे सा, बोले एक साथ, सालीधा पा, मागरे सा, बहुत सुन्दर, सो चड़ते विक्रम को क्या बोलते हैं, आरो, और उतरते विक्रम को, आरो, और अवरो, बहुत सुन्दर, वा, बहुत खुब बिट्टो की काकी, ये तो आपकी पसंद का वीडियो था, फिर तारिफ नहीं करेंगे, तो भी चलेगा, पर सुर में बोलने के लिए मत बोलना, आप डरते क्यों हैं, आपको सुनाने के लिए समय देंगे, काका, कुल मिलाकर आप बचने वाले नहीं हैं, ठीक है, जब सुनाना होगा तब सोचेंगे, अच्छी बात है, सोचिए, अभ्यास कीजिए, फिर सुनाईए, मैं भी आपके साथ सुनाओगी, बच्चों आप भी इस खेल का अभ्यास कीजिए, और घर के सदस्यों को सुनाईए, और उस पर चर्चा कीजिए, का कीजिए मर्ष घर कीजिए, रीक है, मैं भी आपके सुनाईए, और भीप बात है, युर्ण को सुनाईए, च्छ熬। करिंग जब हैं तूलुप инच कि अ liquid summer क्योंको एक ह।कित्या धिस्ग कि अपिरों धिकलो कि फस्टमली बाल दिरत Rechts對कल येंग być寵 थिर's कि प्लादित कि फाल फ्डalg rect a व्क प्लाग तो आप लोगों ने कहानी सुनी, मज़ा आया ना कहानी सुनकर, मुझे तो बहुत मज़ा आया कहानी सुनके और उस पे बात चीज करके, और हमने अक्षरों के खेल भी खेल लिये, मतलब आज तो बहुत कुछ सीख लिया हमने है न, तो चलिए अब शो को आगे बढ़ाते हैं और सीखते हैं थोड़ी सी गनित सभी तैयार है? थोड़ा गुना थोड़ा घटाओ करने के लिए मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ तो चलिए सीखते हैं गनित खेल खेल में हसी मजाद में थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ हेलो बच्चों कैसे हैं आप सभी तो आओ आज हम समझेंगे शेत्रफल आखे शेत्रफल होता क्या है इसे समझने के लिए एक उदाहरन लेते हैं यहां है छुटकी और बड़कू आप तोनों में चॉकलेट को लेकर हुई लड़ाए और तब ममी ने मुन्नी को कहा कि आप चॉकलेट पर दी हुए बरकाकार जो 30 है उन्हें गिनिये तो बस मुन्नी होगे शुरू एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और एक बारह तो मुन्नी को मिले इस चॉकलेट पर बारह पीस और दूसरी चॉकलेट पर एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, और एक आठ फूरे आठ बरकाकार पीस आप अगर ध्यान से देखें तो ये बरकाकार पीस देखने में बिल्कुल समान है इनका प्रस्ट एक तम समान है लेकिन इसका छेत्रफल ज्यादा है यानि किसी बंद आकरती द्वारा घिरी जगार को उस आकरती का कहते हैं छेत्रफल आप यहां कमरे में देखे और आप बताए कि इन कमरों का आप छेत्रफल कैसे बता सकते हैं कैसे पता करेंगे कि इनका छेत्रफल कितना है हाँ आप यहां कर सकते हैं दिये कई कमरी में चो ये वर्का कार टाइल्स हैं आप उन्हें गिन सकते हैं और जितने वर्का कार टाइल्स होगे उतना ही कमरे का छेत्रफल होगा अगर हम पूछें कि दोनों कमरों में से ज्यादा छेदर फल किसका है तो जितने ज्यादा वर्ककार टाइल्स जिस कमरे में है उस कमरे का छेदर फल उतना ज्यादा है लेकिन अगर वहाँ टाइल्स हो ही न तब हम क्या करेंगी एक दव परशुक तब यहां कैसे ग्याद करेंगे कि छेत्रफल कितना है हाँ तब हम इस तरह के किसी कागज की टुकड़े का प्रयोग कर सकते हैं या किसी अखवार के टुकड़े का इसे हम कमरों में बिछा कर देख सकते हैं जिस कमरे पर ज्यादा टुकड़े आते हैं समझो उस कमरे का छेत्रफल ज्यादा है लेकिन अगर हमारे पास यह न हो और हमारे पास कोई गोलाकार या अंडाकार चीज हो क्या तब हम छेत्रफल निकाल पाएंगे? बिल्कुल नहीं तब छेत्रफल निकालना शायद मुश्किल होगा क्या ना मुम्किन? क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं जब हम इन गोलाकार चीज़ों को बिछाएंगे तो इन में कुछ जगा पच जाती है दीच में जिसका छेत्रफल हम ग्याद नहीं कर पाएंगे और इस तरह ये जगा छूट जाएगी और हम नहीं पता पाएंगे कि सही छेत्रफल हम निकाल सके या नहीं तो छेत्रफल निकालने के लिए या तो हमें आयत लेना होता है या फिर हम वर्ग का प्रयोग करते हैं यहाँ छेत्रफल ग्याद करने के लिए बहुत आसान होते हैं लेकिन सबसे मानक तरीका कौन सा है तो सबसे मानक तरीका यह वर्ग है और इसलिए चेतरफल ग्याद करने के लिए मानने इक़ाई को ही हम वर्ग कहते हैं तो आओ, अब इस वर्ग को समझ लेते हैं यहां है वर्ग और अगर जुस वर्ग को हम एक इकाई में बांड़तें मतलब इसकी चारों भुजा अगर एक इकाई की हो, तब इस वर्ग का छेतरफल होगा एक वर्ग एकाई दोस्तों जब भी हमें छेतरफल नापना होगा तो हम या तो वर्ग मीटर या फिर वर्ग सेंटी मीटर या वर्ग किलो मीटर में ही नापनेंगे चीक है इसे याद रखेगा हेलो दोस्तों चलो बच्चों आज हम गुणा चाट बनाते हैं तो बच्चों तुम्हें पता है गुणा चाट कैसे बनाते हैं नहीं पर हमें सीखना है तो चलो गुणा चाट बनाते हैं हाँ हाँ चलो चलो हम यहां बनाएंगे सबसे पहले तो यहां पर एक, दो, ती, चाट, पाट, चे, साथ, आड़, नो, दस दस तक गिंती लिख ली अब यहां लिखते हैं, कॉलम में और यह पुरे दस यहां भी लिख लिए अब हम करने वाले हैं गुणा ठीके दोस्तों तो देखो एक, गुणा एक बराबर कितना होगा? एक और एक गुणा दो, दो एक गुणा तीन, तीन एक गुणा चार वुगा चार एक गुणा पांच, पांच एक गुणा चे, यह चे और एक गुणा साथ, यह साथ एक गुणा आठ पराबर आठ और एक गुणा नो पराबर नो और एक गुणा दस, दस अब यहां देखो एक गुणा दो दो एक गुणा तीन, बराबर दे एक गुणा चार, बराबर चार एक गुणा पांच पराबर पांच और एक गुणा छे यानि छे एक गुणा साथ पराबर साथ और एक गुणा आठ पराबर आट एक गुणा नो हानो और एक गुणा दस पराबर दस अब यहां दो पर आते हैं दो गुणा दो होगा चार दो गुणा तीन छे 2 गुना 4, 8 2 गुना 5, 10 2 गुना 6, 12 2 गुना 7, 14 2 गुना 8, 16 2 गुना 9, 18 और 2 गुना 10, यानी 20 आप 3 और 2 का गुना 3 गुना 2, 6 4 गुना 2, 8 5 गुना 2, 10 6 गुना 2, 12 7 गुना 2, 14 8 गुना 2, 16 9 गुना 2, 18 और 10 गुना 2, 20 अब देखतो इस पार हम ये तीन ले वेते हैं कॉलम में और पंती में भीते तो 3 गुना 9 फिर पंती में आगे बढ़ते हैं तुचाब 3 गुना 2, 12 3 गुना 5 ये नेती 5 गुना 5, 15 3 गुना 6, 18 3 साथ बार 21 3 आज बार 24 3 गुना 27 गुना 27 अब फिर से हम पंती पर आगे बढ़ते हैं 4 गुना 4, 16 4 गुना 5, 20 4 गुना 6, 24 4 गुना 7, 28 4 गुना 8, 32 4 गुना 9, 36 और 4 गुना 8, 40 अब पंती में आगे बढ़ें इस पार कॉलम में बढ़ेंगे 4 गुना 5, 20 4 गुना 6, 24 4 गुना 27, 28 और 4 गुना 8, 32 4 गुना 9, 36 और 4 गुना 10, 40 अब फिर से पंती में आगे बढ़ते हैं तो 5 से शुरू करें 5 गुना 5, 25 5, 36 5, 37, 35 5, 44 5, 45 और 5 गुना 9, 50 अब भाई 5 हो गया छेपे बढ़ें तो 5, 35 5, 37, 35 5, 48 5, 45 और 5 गुना 9, 50 यहां से भी पूरा कर लिया अब हम बढ़ेंगे यहां पर 6 और यहां भी 6 6, 34 फिर 6, 47, 42 6, 48, 49, 49 और 6 दहाई 60 इसी तरहा कॉलम में भी करते हैं 6, 47, 42 6, 48, 48 6, 99, 49 और 6, 12 अब हम आते हैं साथ पर 7, 47, 49 7, 58, 56 7, 63 और 77 इसी तरहा कॉलम पे 7, 58, 54 7, 63 और 7, 72 अब देखो 8 और 8 तो 8, 84 8, 92 8, 82 अब इसे कॉलम में लेते हैं तो 8, 92 8, 82 और अब 9 9 नम में 81 और 9 दहाई 90 अब कॉलम में 9 दहाई 90 और 10 दहाई पूरे 100 देखा दोस्तों कितना आसान था मोखिक चाट मोखिक तरीकी से गुना किया और बस बन गया हमारा पहाड़े वाला चाट है ना बिल्कुल आसान हमने देखो कितने अच्छे से पहाड़े बना लिये अब भी एक बाल घर पर चरूर कोशिश करें पर मिलेंगे बाई बाई हेलो बच्चों आज हम पैंग्विन गें खेलेंगे पैंगूइन गें में पैंग्विन है जिसे हमें गुना करकरके सही जवाब देखें चोटी पर पहुंच आना है तो चलो आओ शुरू करते हैं हमें लगेंगे पहाड़े और अगर आपको पहाड़े याद नहीं है तो पहाड़े की किताब लेकर बैठे और पेंग्विन को चोटी पर पहुंचाईए आईए शुरुआत करते हैं खेल की तो शुरू करते हैं लेवल बन से अगर हमारा लेवल बन पुरा हो जाता है हम जीट जाते हैं तब हम लेवल टू पर आते हैं ठीक है चलो शुरू करते हैं आपको सही उत्तर चुन्ना है और पिंग विंग को चोटी पर पहुंचाना है यहां आप देख रहे हैं समय लिक करा रहा है जैसे अभी 44 या 43 या 42 सेकेंड हो चुका है तो जल्दी जल्दी करेंगे आप देख रहे हैं तीन का पहाड़ा हमें आठ बारी पढ़ना है तीन आठ तो आठ चुके 32 अब आते हैं पांच का पहाड़ा चार बार पांच चुके 20 तो यहां देख है यहां 21 22 और यह रहां 20 ओ हमारा समय समाप्थ होने को गया देको लाल रंगा गया चैस आते 42 ओ समय समाप्थ हो गया कोई बात नहीं हम फिट से कोशिश करेंगे सही उत्तर चुनकर पेंग्विन को चोटी पर पहुचाने में मदद करें चलो हमारे बास दो मिनिट का समय है शुरू करते हैं चैया आठी अरतालेस साथे आठी चपन दो साथे चौदह चार चुके 16 तीछे अठारह सत्रह का पहाड़ा है नौबार देखो जरा कितना है हाँ 103 पर मिला होगा ग्यारह चके तो 66 अठारह का साथ में पहाड़ा देखो दोस्तों 126 एक तम सही 18 और 12 सत्ते 84 और ये पहुच गए हम तो दोस्तों एक नए खेल के साथ हम फिर मिलेंगे तब तक अपना ख्याल रखें गुद्बाई हलो दोस्तों भाग सीखने के चार्ट की मदद से चलिए आसानी से भाग करना सीखते हैं उपर संख्याओं के चार समूह हैं इन में से कोई एक समूह चुन लें अब सबसे 22 तंभु से एक संख्या चुनिए और उपर की पंगती से एक संख्या चुनिए और उनका भाग फल जानिए तो आज हम संख्याओं के चार समोजों हैं 11-20, 21-30, 31-40 और 41-50 इन में से आज हम चुनते हैं 31-40 तक की संख्याएं तो यहाँ पर यह आ गई मेरे पास 31-40 तक की संख्याएं अब जब मैंने बारी-बारी से चुनूँगी तो यहाँ उपर कुछ अंक आ जाएंगे जिनसे उस संख्या को भाग किया जा सकता है ये अंक उस संख्या के गुननखंड होंगे चले देखते हैं कि 31 के कौन-कौन से गुननखंड है 31-31 के तो दो ही गुननखंड आए 31-31 मतलब 31 को सिरफ एक और 31 से ही भाग कर सकते हैं तो 31 हुई हमारी अभाज्य संख्या 31-31 भाग एक बराबर 31 अब 31 को 31 से भाग करते हैं 31-31 भाग 31 बराबर एक यह तो बहुत आसान था अब देखते हैं कि 32 कौन-कौन से संख्याओं से भाग हो जाता है 32 32 भाग होता है एक से, दो से, चार से, आट से, सोला से और 32 से देखते हैं कि अलग-अलग संख्याओं से जब ये भाग होता है तो इसके कौन-कौन से भागफल आते हैं 32 भाग एक बराबर 32, 32 भाग, दो बराबर 16, 32 भाग, 4 बराबर 8, 32 भाग, 8 बराबर 4, 32 भाग, तो दोस्तों आपने देखा कि जब हमने 32 को इन संख्याओं से बारी-बारी से भाग किया, तो जो हमारे भाग पलाए वो भी इनी संख्याओं में से थे, चली देखते हैं कि क्या 33 में भी ऐसा होता है, 33 भाग होता है, 1, 3, 11 और 33 से, इने बारी-बारी से भाग करकर देखते हैं, 33 भाग 1, बराबर 33 भाग 3, बराबर 11, 33 भाग 11, बराबर 3, 33 भाग 33 बराबर एक जी, जब हमने 33 को इन संख्याओं से बारी-बारी भाग किया, तो भी भाग पल इनी संख्याओं में से था, दोस्तों, मैं उमीद करती हूँ कि आपको आज का ये भाग चाट और भाग असानी से समझ आ गए होंगे, आप घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए, हम ऐसे ही मज़ेदार खेल लेकर आते रहेंगे, और आपको धेर सारी नई बातें सिखाते रहेंगे, धन्यवाद. आज की कहानी एकदम बढ़िया है, इस कहानी का नाम है See You Tomorrow, इस कहानी का स्रोथ है Story Viewer Community, इस कहानी को लिखा है तानिया लूथर अगरवालने, और इस कहानी की चित्रकार है पार्था सेन गुपता. दोस्तों, बिनावग गवाएं देखते हैं और पता करते हैं यह कहानी किस बारे में हैं? See you tomorrow. Bye. See you tomorrow, frog. See you tomorrow, dear. See you tomorrow, monkey. See you tomorrow, sheep. See you tomorrow, peacock. See you tomorrow, cow. See you tomorrow, buffalo. See you tomorrow, elephant. Who is it? Just some friends. Call them in for breakfast. I have to go to school now. See you sometime. Sometime. यह कहानी एक छोटे बज्चे के बारे में हैं जो स्कूल से घर जाते हुए सभी जानवरों को See you tomorrow, यानि कल फिर मिलते हैं कहता हुआ जाता हैं और अगले दिन सुभा सभी जानवर उसके घर पहुँच जाते हैं फिर मां बच्चे के इन सभी दोस्तों को नाश्टा खिलाती हैं बहुत ही मज़ेडार थी यह कहानी तो बच्चों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आज हम लोग शुरू करेंगे जू शो, तो चलिए शुरू करते हैं संजय गांधी जैविक उध्यान जू आउट्रीच प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज हम जिस जानवर के इंक्लोजर के पास चलेंगे, वो देखने में बेहद आकर्शक और सुन्दर लगता है हम बात कर रहे हैं साहिल के बारे में इनके शरीर के बाल काफी मोटे, मजबूत और नुकीले होते हैं इन बालों को साहिल का काटा भी कहा जाता है ये इतने कड़े होते हैं कि किसी को भी भेद सकते हैं और इसी से ये अपने दुश्मनों से अपनी रक्षा करते हैं इनके आगे का पैर बेहद मजबूत होता है इतना मजबूत कि इस से ये अपने मांद की भी खुदाई करने में सक्षम होते हैं ये भारत में मुख्य रूप से पहाणों के किनारों पर और जंगलों में पाए जाते हैं। ये दिन के अवेक्षा रात में ज्यादा सक्रिय रहते हैं। दिन में ये ज्यादा तर अपने मान में सोते हैं। साहिल हमेशा जोडे में ही रहते हैं। सिर्फ खाना खोजने के समय ये अकेले रहते हैं। साहिल काफी अच्छे तैराक होते हैं लेकिन ये ना तो अच्छे परवतारो ही होते हैं और नहीं ज्यादा कूदने में सक्षम। शायद इसलिए ये पहाडों के नीचे जमीन पर प्रकृती द्वारा निर्मित गुफाओं में या स्वैंग द्वारा निर्मित मान्द में ही रहते हैं भारतिय साहिल पूर्ण रूप से शाकहारी होते हैं इन्हें घास, फल, फूल या अनाज खानत ज्यादा पसंद है साहिल का प्रजननकाल फरवरी से मार्च तक होता है, 240 दिनों के बाद मादा साहिल एक बार में दो से चार बच्चे को जन देती है नवजात साहिल लगभग एक साल तक मांद में ही रहते हैं, इस दौरान उनके माता पिता दोनों उनका देख भाल करते हैं इनका जीवन काल 20 सालों का होता है और वजन 11 से 18 किलो, इनकी लंबाई ज्यादा तर 70 से 90 सेंटिमीटर तक की होती है यह एक लार्ज साइज का रूडेंट है अर्थात यह चुहे के फैमिली से कुतर कुतर कर खाने वाले फैमिली में का सदस्य है जो साही होते है पर्कुपाइन इनका डिस्टिवूशन लगभक पूरे अविसम में पाया जाता जैसा नौर्थ अमिर्का, साउथ अप्र, चाइना, इंडिया यूरोपियन कंट्रीज में भी यह पाय जाते हैं, अस्टेलिया में भी इन्हका दिस्टिवीूसन है और यह इस्टिकली नॉक्टर्नल है, अरठात यह रात में ही सक्रिय होते हैं, यह पेर पेर आसानी से चड़ सकते हैं, और यह अपना मांध बना कर रहना पसंद करते हैं, मेकेनिजम है जो इन्हें प्रीडेटर से वचाते हैं और इसके अतरीक ये खास तरह का सेंट भी होर्म सेक्रीट करते हैं जब ये किसी भी तरह का इनको असुवक्षा की भावना आती है इन के संख्या इनके सरीर पर लगवक तीस asyacल तक हो सकती है जो किराटिनीन से होता है और ये बडी से निकलने के बाद फिर से इनका ड्रीजनेरेशन सुरू हो जाता है और ये यह offensive होती हैं और तो उस टाइम इनके जो quills हैं यह खड़े हो जाते हैं और चलने पर गुंगरू के तिरह इनका आवाज आता है जो आपस में एक दूसरे से टकराते हैं और यह मतलब अपने दुस्मनों को सतर करने के लिए एक वार क्राई टाइप का अपने quills के माध्यम से देते हैं लंगूर एश्याई बंदरों की विभिन जातियों का सामान्य नाम है इन्हें कहीं कहीं हनुमान बंदर भी कहा जाता है इनके पूछ सहित शरीर की लंबाई एक सो पचास से एक सो पच्छत्तर सेंटिमीटर तक होती है इनके पूछ इनके शरीर से लंबे होते हैं पूँच की लंबाई 90-100 cm तक होती है मादा नर से छोटी होती है लंगूर एक जगर से दूसरी जगर छलाग लगाते हुए अगर पहुँचने में असमर्थ हो जाएं तो अपने पूँच के सहारे जमीन पर पाउं रखे बिना अपने पूर्व के स्थान पर वापिस आ जाते हैं इनके शरीर का रंग सलेटी और चेहरे, कान, तलूए, हाथ, पैर का बाहरी हिस्सा काला रहता है एक स्वस्त लंगूर का वजन 16-21 किलोग्राम तक होता है लंगूर बंदरों से कम उचल कूद करने वाले होते हैं और आबादियों की अपेक्षा जंगलों में रहना अधिक पसंद करते हैं लेकिन कहीं-कहीं बस्तियों में भी इनके समून दिखाई पड़ते हैं इनका जीवनकाल 20-30 सालों का होता है लगभक्षा महीने के गर्व धारण के बाद मादा लंगूर एक बार में एक बच्चे को जन देती है जो कुछ समय तक मां के पेट से चिपका रहता है मां अपने बच्चे का बहुत अच्छे से देख भाल करती है नवजात लंगूर चार से पांच सालों के बाद प्रजनन योग्य हो जाते है ये शाकाहरी होते हैं इन्हें फल, फूल, सबजियां और पत्ते खाना पसंद है इसकी संख्याज होती है खुले में अगर प्रकृतिक वास में देखें तो 10 से 100 के आसपास में इसकी संख्या होती है और ये काफी धार्मिक द्रिष्टी कौन से इन्हें हनुमान भी कहा जाता है संजय गांधी जैवी कुद्यान में इनके रख रखाओ पे इनके एक्टिवीटी गतिवीधी करने के लिए जूले इत्यादी की वेवस्ता की गई है रख रखाओ पे ध्यान देना पड़ता है चुकि मौसम के हिसाब से इन्हें भोजन और आवासन की वेवस्ता की जाती है मूल रूप से इन्हें हम लोग भोजन में मुंग फली, चना और फल देते हैं साहिल अपने आकरशक रूप और कांटों के कारण और लंगूर अपने एंक्लोजर में अपनी चंचलता के कारण चेडिया घर में आने वाले दर्शकों के बीच बेहद लोग प्रिये हैं यहां आने वाले हर उम्र के दर्शक इनके इन्क्लोजर के पास जरूर आते हैं आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे पटना जू शो में एक नए इन्क्लोजर के पास, एक नए जानवर के साथ तब तक के लिए नमस्कार आज के एपिसोड में आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें मिलते हैं अगले एपिसोड में बाई बाई बच्चों बैं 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 शुदो बन की बजी, स्कूल की चलो स्कूल तुमको पुखाएं बैं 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 बैं